सत्य के बारे में अब तक सुना है, सत्य के बारे में अब तक सुना है, आया समय सत्य सुनने का खोजी, आया समय सत्य सुनने का खोजी।
सभी को शुभेच्छा। happy thoughts तेज ज्ञान संदेश के इस भाग में हम Sharir Ko Mandir Kaise Banaye इस संदेश को सुनने वाले हैं। संदेश द्वारा हम समझेंगे कि कैसे हम हमेशा स्व अनुभव में रहते हुए अपने शरीर को मंदिर बना सकते हैं। यह संदेश हमारे जीवन के कुछ ऐसे रहस्यों को उजागर करेगा जिसके उपरांत हम समाधि को अधिक स्पष्ट रूप से समझ पाएंगे।
अपने अनुभव पर ही असली सुरक्षा है। लोग सुरक्षा बाहर ढूंढते, किसी से पहचान हो जाए, किसी मंत्री से पहचान हो जाए, कोई तलवार मिल जाए, कोई बंदूक मिल जाए, कोई किला बना दे, पैसा बैंक बैलेंस जोड़ दें, इससे सुरक्षा हो जाएगी, उससे सुरक्षा हो जाएगी। मगर असली सुरक्षा है तेजस्थान पर। बाकी सुरक्षाएं कैसी हैं? असुरक्षित सुरक्षा। वो सुरक्षाएं असुरक्षित हैं। एक ही सुरक्षित सुरक्षा है जो है समाधि की अवस्था, संपूर्ण मोक्ष समाधि की अवस्था, सहज मोक्ष समाधि की अवस्था, जिसको तेजस्थान पर रहने की अवस्था भी कहा गया है। उस अवस्था तक जाने के लिए कुछ प्रयोग करेंगे और हम भी समझेंगे कैसे वहाँ रह पाएं, कैसे हेड से हार्ट तक आ जाए, वरना हमेशा हेड में ही रहते, सोचते ही रहते हैं। थोड़ा समय भी हम हृदय पर जागृत अवस्था में नहीं आ पाते। तो कैसे हम जागृत अवस्था में आए, सभी बंधनों से सुरक्षित हो जाए। लोग रक्षाबंधन मनाते हैं, राखी बांधते हैं, मगर उसका अर्थ नहीं जानते। रक्षाबंधन का अर्थ ही रक्षा जो बंधन से करे उसको राखी बांधी जाती है। जो रक्षा बंधन से करे, बंधनों में जो बांध रहा है वो गुरु नहीं होता। गुरु कौन होता है? जो बंधनों से रक्षा करता है वो गुरु होता है। तो राखी हम बांध रहे हैं मगर हमें पता ही नहीं है हम क्यों बांध रहे हैं, तो कर्मकांड ही हो जाते। कितने सारे त्योहार मनाए जाते मगर वे केवल कर्मकांड बनकर रह गए हैं। असली अर्थ जानोगे त्योहारों का तो पता चलेगा हमारे पूर्वजों ने कितना सोच समझकर त्योहार बनाए। हर त्योहार के पीछे कितना गहरा अर्थ है।
तो ये अर्थ, ये इशारे हर त्योहार को हमें मिलते हैं। आज भी आपको इशारा किया जा रहा है कि इशारा समझो हम कैसे जी रहे हैं, असली सुरक्षा में या नकली सुरक्षा में। असली सुरक्षा कब होगी? जब स्व का अनुभव होगा, मैं कौन हूं पता चलेगा। आज तक हम किसको मैं बोल रहे थे, एक उदाहरण से समझें कि बहन ने भाई को राखी बांधी, तो भाई कहता है मेरी बहन ने मुझे राखी बांधी, मुझे राखी बांधी, तो वो मुझे यानी किसको मैं कह रहा है? वो शरीर को मैं कह रहा है। मुझे राखी बांधी यानी मैं शरीर। फिर वो कहता है राखी बंधते ही मैं आनंद से झूम उठा। तब वो क्या कह रहा है? अपने आप को शरीर और मन मान रहा है। झूम उठा, शरीर भी झूमा होगा और मन को भी आनंद आया है। तो कौन सी अवस्था आई? मनोशरीर यंत्र की अवस्था। यानी इंसान अपने आप को उस वक्त मनोशरीर यंत्र मान रहा है। फिर वो कहता है दूसरे दिन मैं बहुत बोर हो गया, यानी वो क्या कह रहा है, मैं मन हूं, क्योंकि शरीर बोर नहीं होता, शरीर बोर नहीं होता, मन बोर होता है। तब वो अपने आप को मन मान रहा है। और फिर वो कहता है अब मैं सोच रहा हूं कि मैं नई आइडिया सोचूं, कुछ नया काम करूं। तो नया सोचूं जब वो सोच रहा है तब वो अपने आप को बुद्धि मान रहा है। तो या तो इंसान अपने आप को शरीर मानता है, या मनोशरीर यंत्र मानता है, या बुद्धि मानता है, या मन मानता है, मगर जो एक्चुअल वो है वही नहीं जानता। जब आप जो हो वो बनकर जीने लगोगे तो सहज समाधि में रहने लगोगे। सहज समाधि में रहने के लिए ही आपको ट्रेनिंग दी जा रही ताकि हमारा शरीर जो है वह मंदिर बन जाए, हमारा शरीर मंदिर बन जाए। मंदिर में कौन सा विज्ञापन चलता है? मंदिर में स्क्रीन पर क्या होता है? वैसी अवस्था हमारी हो जाए। वरना लोगों ने अपने घर को भूत बंगलो बनाकर रखा है। भूत बंगलो यानी जहां भूतकाल के विचार ही चलते रहते। आप जानते कुछ लोगों के अंदर हमेशा पास्ट की मेमोरीज चलती रहती, भूतकाल की जो हो चुका हमेशा वही सोचते रहते। उसने ये कहा मुझे, उस दिन वो कहा, बचपन में ऐसा हुआ, फिर ये असफलता मिली, मेरे साथ ये ऐसा क्यों होता है। वो हमेशा भूत की यादों में रहता है। ऐसे इंसान का शरीर क्या है? भूत बंगला।
उस बंगले में क्या कहा जा रहा है हर एक को? बंगलो, बंगलो, जो भंग से नशा आता है ना, बंगलो, वो भूत बंगलो है। भंग ही खाई जा रही, नशा ही है, तंद्राई है, तमोगुणी है। तो कुछ लोग भूत बंगलों में रहते, तमोगुणी होते, और कुछ लोग झूठ बंगलों में रहते। झूठ बंगलों में यानी जहां झूठी कल्पनाएं चलती रहती, झूठी भविष्य की कल्पनाएं, हैरी पॉटर की कल्पनाएं चल रही, झूठे जीवन को देखा जा रहा है। वो क्या है? झूठ बंगलो। एक भूत बंगलों में रहता है, एक झूठ बंगलों में रहता है। मगर एक जो सजग हो जाता है, झूठ बंगलों में रहने वाला रजोगुणी है, रजोगुणी है, महत्वाकांक्षी, भागने वाला, जिसका मन सदा भागते रहता है। और तमोगुणी का मन कैसा है? वो सुस्त रहता है। तो भूत बंगलों में भी नहीं रहना है, झूठ बंगलों में भी नहीं रहना है। आपको अपने शरीर को मंदिर बनाना है। यदि आपसे सवाल पूछा जाता कि अगर आपके पास करोड़ों रुपए होते तो क्या आप उस ईश्वर का एक मंदिर बनाते जिसको आप मानते हैं? जो भी ईश्वर को आप मानते हैं, अल्लाह को मानते हैं, गणेश को मानते, शंकर को, कृष्ण को, राम को, जिसको भी मानते, अगर आपके पास करोड़ों रुपए होते तो क्या आप ईश्वर का, अपने ईश्वर का एक मंदिर बनाने वाले थे? जिनको लगता है कि हम बनाते थे वे हाथ ऊपर करें कि अगर करोड़ों रुपए होते तो एक मंदिर बनाते ईश्वर का। तो देखो कितने लोगों ने हाथ ऊपर किया है। कुछ लोगों ने समझा नहीं क्या वाकई होगा क्या, वो वही सोचने लग गए कल्पनाओं में। तो ईश्वर के लिए एक मंदिर बनाने की हमारी तैयारी, अगर हमारे पास करोड़ों रुपए होते, मगर अपने शरीर को तो हम मंदिर बना ही सकते, उसमें करोड़ों रुपए नहीं लगते। तो हम अपने ईश्वर को क्या कहें, एक मंदिर तो हम बनाएंगे, आपके लिए एक मंदिर तो जरूर बनाएंगे। जिस भी ईश्वर को आप मानते हो उसके लिए क्या कहोगे, उसको क्या वचन दोगे कि एक मंदिर तो हम तुम्हारे लिए बनाएंगे जिसमें तुम रहो। तो अपने शरीर को तो बना सकते, इसमें तो बहाना नहीं है, वरना तो बहाना होता है ना, हमारे पास ये नहीं है, वो नहीं है, परमिशन नहीं है, इसलिए हम नहीं बना सकते। मगर अपने शरीर को मंदिर बनाने के लिए कौन सा बहाना है? वहां कोई बहाना नहीं है। तो फिर आप में से आज किन लोगों को लगता है कि हम एक मंदिर तो जरूर बनाएंगे, अपने शरीर को तो मंदिर बनाएंगे, वे हाथ ऊपर करें। हाँ हाँ, लगभग सभी है, धन्यवाद।
तो एक मंदिर बनाना है तो उसमें समाधि को लाना है। जितना आप समाधि के नजदीक जाते हो, शरीर भूत बंगलों से, झूठ बंगलों से मंदिर होने लगता है। कैसे बनेगा? तोड़फोड़ करने की आवश्यकता नहीं पड़ती। आपको सिर्फ अपने विचारायाम को बदलना है, मौनायाम को बदलना है, मौन को लाना है, मौन को समझना है। मौन की अवस्था सदा है, विचारों के पीछे मौन की ही अवस्था है। पर्दे पर आप देखते हो जब आग की सीन, तो जिस पर्दे पर आग दिखाई जाती वो पर्दा नहीं जलता, उस पर्दे को आग नहीं लगती। जिस पर्दे पर पानी दिखाया जाता है वो पर्दा गीला नहीं होता। तो जो मौन है, जिस पर विचार उठते हैं गिरते हैं, उठते हैं गिरते हैं, नए नए विचार आते हैं जाते हैं, वो मौन सदा वैसा ही है।
संदेश का शेष भाग छोटे से अंतराल के बाद।
maha आसमानी निवासी शिविर मनन आश्रम पर आयोजित किया जाता है। इस पाँच दिवसीय शिविर में खोजी केवल सत्य श्रवण द्वारा आत्म साक्षात्कार की मंजिल तक पहुँचता है। इस यात्रा में खोजी कुछ नियमों और वचनों का पालन करते हुए हर दिन अंतिम सत्य की तरफ बढ़ते जाता है। स्वानुभव की इस यात्रा में खोजी को मैं कौन हूं, इस पृथ्वी पर क्यों आया हूं, मोक्ष यानी क्या, क्या मोक्ष इसी जीवन में संभव है? इन सवालों के जवाब अनुभव से प्राप्त होते हैं। Sirshree बहुत ही सीधे और सरल शब्दों में आज की भाषा में अंतिम सत्य को उजागर करते हैं। अब आइए हम एक खोजी से इस शिविर के बारे में उनके अनुभव जानें।
ये खोजी डायबिटीज़ और हार्ट डिसीज की प्रैक्टिस करता है, एमडी मेडिसिन फिजिशियन है, प्रोफेसर भी है। मैं यहाँ आके समझा हूँ कि मेरे को डॉक्टर की कितनी ज़रूरत थी, एक डॉक्टर को एक डॉक्टर की कितनी ज़रूरत थी। मैं बहुत स्ट्रेस रहा करता था और मेरी जो सेवा है वो ठीक से नहीं दे पा रहा था आजकल, इसलिए यहाँ आके मैंने बहुत रिलैक्स फील किया है। और जो लाइफस्टाइल रिलेटेड डिसीजेस रहते हैं, जैसे कि डायबिटीज़ हो, हाइपरटेंशन हो, ब्लड प्रेशर हो, यहाँ आके मैंने देखा है कि 70% तो diseases they are related to the stress और लाइफस्टाइल। तो ये तो सब आपके प्रवचन सुनने के बाद ही ख़त्म हो जाएँगे। मैं यही चाहता हूँ, मैंने अभी जो यहाँ ज्ञान लिया है अपने पेशेंट्स को इसका पूरे पूरा फायदा देगा और उनको असली डॉक्टर के पास लेके आने की कोशिश भी करेगा। धन्यवाद।
अब आइए हम संदेश का शेष भाग सुने।
उस समाधि को समझने के लिए टीवी का आपको उदाहरण बताया गया और बताया गया कि आपको उसे मंदिर बनाना है। मंदिर कैसे बनाओगे? जब दोनों कमरों के बीच में जो तेजस्थान है जिस पर हम प्रयोग करेंगे, वहाँ कैसे रहा जाए। दो कमरे हैं, दोनों कमरों में कुछ जल रहा है। पहले कमरे में, बाहर के कमरे में तीन बल्ब जल रहे हैं। तीन बल्ब, एक मर्क्यूरी बल्ब है, सफेद बल्ब आप जानते हैं ना, मर्क्यूरी बल्ब। दूसरा बल्ब है जो बंद चालू होते रहता है, और तीसरा बल्ब है जीरो बल्ब है। जीरो यानी नाइट लैम्प जिसको हम बोलते, रात में जला के रखते नाइट लैम्प। ये तीन बल्ब बाहर के कमरे में जल रहे हैं। इस वक्त आप सबको ये मालूम है हम किस कमरे की बात कर रहे हैं, इंसान के शरीर की बात कर रहे हैं। एक अंदर का कमरा है, एक बाहर का कमरा है जो दिखता है लोगों को। बाहर के कमरे में तीन बल्ब हैं, और जब हम जागृत अवस्था में होते हैं तब क्या होता है, बाहर के बल्ब जल रहे होते हैं, अंदर ट्यूबलाइट है, अंदर एक ही ट्यूबलाइट है जो सदा जलते रहती है, वो बंद होती नहीं, वो हमेशा जलते रहती है। अब जब आप गहरी नींद में जाते हो तो क्या होता है, गहरी नींद में जाते हो तब बाहर के कमरे के बल्ब जो है वो बंद हो जाते, तीनों बल्ब बंद है, सिर्फ अंदर की ट्यूबलाइट जल रही। जिस वजह से सुबह उठकर आप कहते हो बहुत अच्छी नींद की। कब कहते हो आप अच्छी नींद की? जब बाहर के कमरे के तीनों बल्ब बंद हैं, मर्क्यूरी बल्ब बंद चालू होने वाला बल्ब, जीरो बल्ब। और अगर रात में बंद होने वाला, बुझने वाला और चालू होने वाला बल्ब अगर चलता रहा, वो बंद करना आप भूल गए तो क्या होगा, सपने आएंगे। सपने जब आते हैं तो कौन सी अवस्था होती है? जब बाहर के कमरे में जो बंद चालू होने वाला बल्ब है वो काम कर रहा है, तो बीच-बीच में सपने आते। तो ये दूसरी अवस्था, एक नींद की अवस्था, बाहर के बल्ब बंद है। दूसरी अवस्था जब एक बल्ब जल रहा है। और तीसरी जागृत अवस्था, जहां सब जल रहा है, सभी जल रहे हैं। और एक आखिरी अवस्था, चौथी अवस्था, समाधि की अवस्था, जहां पर क्या है, बाहर के जीरो बल्ब पर काम हो रहा है, वो जल रहा है और अंदर की ट्यूबलाइट जल रही। यानी जब आप आंख बंद करके बाहर के बल्ब बंद कर देते हो, बंद चालू होने वाले बल्ब बंद कर देते हो, सिर्फ जीरो बल्ब जल रहा है, शून्य।
बाहर से आप कोई भी इनपुट नहीं ले रहे, कान से नहीं ले रहे, आंख से नहीं ले रहे, सभी इंद्रियों को अंदर कर दिया। मगर ये जागृत अवस्था में हो रहा है। देखो, नींद में बाहर सब बंद है, इसलिए आप उसका लाभ नहीं ले पाते। लाभ कब होगा? जब बाहर के कमरे में जीरो बल्ब जल रहा होगा। अंदर की ट्यूबलाइट तो जलती रहती है, वो बंद कभी हुई नहीं। इंसान मर जाता तो भी वो जल रही होती है। धोखा होता है कि सब बंद हो गया, बंद नहीं होता। जिसको हम मृत्यु कहते वो मृत्यु नहीं है, लोग धोखे में जी रहे हैं। तो धोखा दूर होने के लिए ज्ञान आवश्यक है। गुरु का रोल ही क्या है? जो अंधेरे से रोशनी की तरफ ले जाए। तो गुरु जी आते हैं तो क्या करते हैं? फाइन ट्यूनिंग करते, फाइन ट्यूनिंग करते, कॉन्ट्रास्ट कंट्रोल को कम करते, यानी कॉन्ट्रास्ट मन, तोलू मन, काला सफेद दिखाने वाला मन। कॉन्ट्रास्ट करते क्या? वहां आपने देखा होगा ना चित्र टीवी पर, कॉन्ट्रास्ट कंट्रोल जहां होता है वहां एक गोल होता है, आधा हिस्सा काला आधा हिस्सा सफेद। तो मन कैसा है? हर चीज में बोलता है ये अच्छा हुआ, ये बुरा हुआ, और अच्छा भी हुआ तो उसमें कहेगा ये ज्यादा अच्छा हुआ, ये कम अच्छा हुआ। तो ज्यादा कम अच्छा बुरा लेबल लगाते रहता है। यह है तोलू मन। यही समाधि को ढक देता है। उस पर हमें काम करना है। मगर उसके पहले क्या समझ रहे? दो कमरों वाला मकान, टीवी, जिसकी एंटेना सत्य की तरफ लगानी है और फाइन ट्यूनिंग करनी है। गुरु का रोल है अंधेरे से रोशनी की तरफ ले जाना, यानी फाइन ट्यूनिंग करना। कॉन्ट्रास्ट कम करो, ब्राइटनेस बढ़ाओ, तो प्रकाश जीवन में आने लगेगा, सब साफ साफ दिखेगा, आगे की स्क्रीन भी पीछे की स्क्रीन भी। तो दो कमरों में आपने अलग-अलग अवस्थाओं को समझा। नींद वाली अवस्था उसको समझकर आज कोई लाभ नहीं, सपनों वाली अवस्था को समझकर कोई लाभ नहीं है। कई लोग दिन में भी सपने देखते रहते, मगर एक ऐसी अवस्था है जो गुरु के आने के बाद या सत्य के साथ जुड़ने के बाद वो अवस्था जागृत होने लगती है। कौन सी अवस्था? अंदर ट्यूबलाइट जल रही है, बाहर शून्य बल्ब, जीरो बल्ब जल रहा है। ऐसी अवस्था है समाधि अवस्था।
इस मार्गदर्शन द्वारा हमने समझा कि इंसान अपने आप को शरीर, मन या बुद्धि मानकर सुख दुख की कल्पनाओं में उलझा रहता है। अब हमें स्वयं को जानकर सहज मोक्ष समाधि में रहने की कला सीखनी है। हमें अपने विचारों को सही दिशा देकर, विचार आयाम को बदलकर मौनायाम को जानना है। जैसे जैसे हम स्वयं को जानकर स्व अनुभव में स्थापित होने लगते हैं, हमारा शरीर मंदिर बनने लगता है। हमने समझा कि तोलू मन यानी तुलना करने वाला मन ही समाधि में बाधा है।